बहुत से लोग बोल रहे थे कि फैज खान अयोध्या जा रहा है, उसे रोक कर दिखाओ, उसे रोक कर दिखाओ। अब उन लोगों को कौन समझाए, उन लोगों को कौन समझाए कि उसे रोकने की आवश्यकता नहीं थी, उसे चलने देने की आवश्यकता थी। वो चला, जहां जाना था गया। वो चला था मिट्टी लेकर कि अयोध्या में, अयोध्या का जो शिलान्यास है ना, उसे डालकर अपवित्र करेंगे, भूमि पूजन है वहां रखकर अपवित्र करेंगे अयोध्या के मंदिर को। लेकिन राम की महिमा देखिए, हमारे आराध्य हमारे प्रभु श्री राम की महिमा देखिए। फैज खान कहाँ से आया कहाँ गया किसी को कुछ पता नहीं है, कोई खोज खबर नहीं है कि फैज खान है कहाँ, कुछ भी पता नहीं है। अब लोगों को लग रहा है कि भाई वो तो मिट्टी डाल, मिट्टी नहीं, मिट्टी तो लेकर जा रहा था, रास्ते में ही गायब, कोई अता पता नहीं है। और यकीन मानिए भाई साहब कि अगर वो आ गया होता अयोध्या में तो भाई साहब लोग इतने जमा हुए थे, सिर्फ ज्यादा लोग फैज खान के लिए ही जमा हुए थे। और यकीन मानिए भाई साहब इतने जूते पड़ते, इतने जूते पड़ते, भाई हम कुछ ना कहते, इतने जूते पड़ते कि फैज खान ही समझे भाई। आने वाली नस्लें भी पहले तो कटी लुल्ली की होती थी, आने के बाद लुल्ली काट दी जाती थी, आने वाली संतानें गंजा ही पैदा होती। इतने जूते पड़ते, यकीन मानिए, मतलब नीचे और ऊपर दोनों साफ। नीचे तो अपने हाथ से काटते हैं, ऊपर का बाल अपने आप झड़ जाता। लेकिन हम कुछ ना कहते भाई, गर्मी बहुत है, गर्मी बहुत है भाई। तो वही हम बता रहे हैं कि हम कुछ ना कहते भाई, कहाँ से आया कहाँ को गया पता नहीं, किसी को कुछ पता ही नहीं। खोज, अरे मेरे भाई थोड़ा पता लगाओ, पता लगाओ कहाँ है फैज खान, थोड़ा पता तो लगाओ कि गया कहाँ, थोड़ा पता तो लगाओ कि वो जिस जिहाद की बात कर रहा था, जिस जिहाद को बढ़ावा देने के लिए वो राम मंदिर में जा रहा था, जिस जिहादी मानसिकता से वो जा रहा था, वो जिहादी मानसिकता गई कहाँ, वो जिहादी गया कहाँ, कहीं पता नहीं लग रहा है फैज खान का। हम तो यही कहेंगे शासन प्रशासन से थोड़ा पता लगाइए फैज खान है कहाँ, क्योंकि पांच तारीख को उसे अयोध्या पहुंचना था और रास्ते में ही गायब हो गया। यकीन मानिए भाई साहब बहुत कष्ट हो रहा है हमें, फैज खान की बहुत चिंताएं हो रही है, जो चिंताएं हम इस रूप में व्यक्त कर रहे हैं। शासन प्रशासन से निवेदन है कि थोड़ा पता लगाएं कि है कहाँ, थोड़ा पता लगाएं कहीं कोई उठा तो नहीं लिया, थोड़ा पता लगाएं कि उसका सिस्टम कोई सेट तो ना कर दिया, भाई कोई इलाज तो ना कर दिया रास्ते में रोककर।
हर तरीके से हम चाहते हैं आवाज उठाना फैज खान के लिए, क्योंकि है तो भी इंसान ही। लोग बोलते हैं ना कि दुबे तू क्या है कि इस्लाम विरोधी हो गया है। बिल्कुल नहीं, हमें ना बोलना है इस्लाम विरोधी, ठीक है ना। हम तो भाई इंसानियत की बात करते हैं और देखिए अभी भी इंसानियत की बात करने के लिए आ गए फैज खान के लिए। जो फैज खान है उसके लिए इंसानियत की बात करने के लिए आ गए हम। अब इससे बड़ी इंसानियत क्या हो सकती है जब हम शासन प्रशासन से खुद बोल रहे हैं कि फैज खान का थोड़ा पता लगाइए, कुछ अता पता नहीं लग रहा है। पांच तारीख से पहले ही गायब है, मतलब दो तारीख से लगभग गायब था, दो तीन से, ठीक है ना, दो तीन तारीख से गायब था। अब देखिए भाई ये सिस्टम चल रहा है, कितने दिन से गायब है भाई, ये बिल्कुल भी चिंताजनक विषय है। बहुत ही चिंताएं हैं हमें, बहुत चिंता है फैज खान की। हम चाहते हैं कि फैज खान का पता लगाया जाए कि आखिर है कहाँ। कोई जूते तो नहीं मार रहा आज, आज भी पकड़ के, या जहां जा रहा है वहां जूते पड़ रहे हैं। भाई पता लगाइए और उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी लीजिए आप, क्योंकि हम इंसानियत की बात करते हैं, समझ रहे हैं ना, इंसानियत की। बाकी फैज खान जैसे जिहादियों से निवेदन है, कड़ी स्वर में निवेदन है, बाद में चेतावनी मत समझ, बाद में ये मत समझ लेना कि समझाया नहीं, चेतावनी नहीं दिया, बताया नहीं। चेतावनी नहीं, प्यार से समझा रहे हैं भाई, हम तो किसी को धमकी भी नहीं देते, प्यार से समझाते हैं कि ऐसी जिहाद को बढ़ावा देने वाला कार्य न करिए जिससे आपकी जिंदगी खतरे में आए भाई, समझ रहे हैं। बाकी आप खुद समझदार हैं। जय श्री राम, हर हर महादेव।